नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि आपके फेफड़ों में कफ जमा हो जाता है। तो यहाँ पे जो हम एक्सरे में देख रहे हैं उस तरह से जो फेफड़ों का भाग है, जो लंग्स का भाग है, कि जिसको हम छाती का भाग भी कहते हैं, तो वहाँ पे कफ जमा हो जाता है। और जब ये कफ जमा हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती है, जैसे कि आपको बार बार जो है वो बलगम आता है। बलगम यानी कि जिसको हम कफ कहते हैं, Coughing रिफ्लेक्सेस कहते हैं, कि ऐसी खांसी आती है कि जिसके अंदर फ्लैम रहता है, mucus रहता है, स्पुटम रहता है। फिर बहती हुई या भरी हुई नाक जैसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं कि जो mucus है वो अब आपके नाक से भी बाहर आने लगता है, कि मतलब कि जो पूरा आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक है, जो श्वसन तंत्र है, वो उसमें बलगम जो है वो जमा हो चुकी है। और उसके कारण क्या होता है कि बार-बार गला साफ करना पड़ता है कि जो बलगम जो छाती में जमा है वो धीरे-धीरे थ्रोट के थ्रू आपके गले के आसपास रहता है, वहाँ पे चिपका हुआ रहता है, कि जिससे आपको Coughing करना पड़ता है, खांसी आती है और आप गला साफ करने की कोशिश करते हैं। और ये जो खांसी होती है वो गीली खांसी होती है। तो ये जो सभी हेल्थ प्रॉब्लम्स और जो सिम्टम्स है वो इंडिकेट करते हैं कि बलगम की समस्या हो सकती है। तो उसका सॉल्यूशन हम, हम देखेंगे आज के लेक्चर में कि कैसे हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो बलगम क्या है? तो ये एक नॉर्मल रिफ्लेक्स है हमारी बॉडी का कि हर कोई इंसान जो है वो अपना जो गला है वो साफ करने के लिए Coughing करता है। पर कई बार क्या होता है, Coughing के दौरान जो है वो mucus आने लगता है और कई बार ऐसे मेडिकल कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो Coughing होती है। आपको हर समय ऐसा रहता है कि खांसी आती रहती है, या फिर हर कोई समय समय पर अपना गला साफ करने के लिए खांसता रहता है, पर ये काफ़ी ज़्यादा होने पर ये प्रॉब्लम को हम बलगम की समस्या कह सकते हैं। तो ऐसी खांसी आती है कि जिसके अंदर फ्लैम आता है, mucus आता है, कि जिसको हम हिंदी में बलगम कहते हैं, कफ कहते हैं, फ्लैम कहा जाता है, या फिर थूक जो है वो पैदा करती है ऐसी खांसी। और ये खांसी क्या है कि तीन सप्ताह से कम समय तक रहने वाली खांसी एक तीव्र खांसी जो है वो कही जाती है। सो, नींद से जागने और बात करते समय लक्षण जो है वो अक्सर बदतर हो जाते हैं। मतलब कि आप इस तरह से सोए हुए हैं और सोकर जैसे ही उठते हो तो ये का, खा, काफ़ी ज़्यादा खांसी आने लगती है। फिर जो सर्दियों का जो मौसम होता है कि जो अभी जो विंटर की सीज़न चल रही है उसमें भी ऐसा होता है। और सामान्य सर्दी का जो संक्रमण होता है जिसको हम सर्दी जुकाम भी कहते हैं, मतलब कि विंटर एक सीज़न भी यहाँ पे अफेक्ट करता है। और साथों साथ जो है वो अगर आपको कॉमन कफ एंड कोल्ड हुई है, अगर वो ठीक समय पे उसको ट्रीट नहीं किया जाता तो आगे जाके ये समस्या काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। तो उसके कुछ रीजंस है, जैसे कि मान लो किसी को वायरल इन्फेक्शन हुआ है, तो भी ये बलगम की समस्या हो सकती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, सामान्य सर्दी जुकाम है, फिर जो जी ई आर डी का जो प्रॉब्लम है उसमें ये एक सिम्टम बनता है, अस्थमा है, निमोनिया की जो कंडीशन है। तो अगर आपको ऐसे ही बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है कि जैसे आज हम यहाँ पे बलगम के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे बहुत सारी बीमारियों के बारे में आप सीख सकते हैं हमारी बुक में से कि जिसका नाम है बीमारियाँ और उनका उपचार, डिसीज एंड ट्रीटमेंट। तो ये बुक को आप ये ऑफर के अंदर परचेस कर सकते हैं, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर ये नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं हमारी बुक को परचेस करने के लिए। अब आते हैं टॉपिक पे कुछ और भी रीजन है बलगम के, जैसे कि किसी को सीओपीडी का प्रॉब्लम है कि जिसको हम क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज कहते हैं, ब्रोंकाइटिस है, फेफड़ों में घाव हुआ है, कोई सिगरेट पीता है, एलर्जी हुई है, या फिर जो वातावरण चेंज होता है, एटमॉस्फेयर चेंज होता है, तो ये सभी कंडीशंस के अंदर बलगम जो है वो देखने को मिलता है। सिम्टम्स जैसे हमने आगे भी देखे कि कई बार खांसी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, खांसी में खून आता है, बार बार आपको गला साफ करना पड़ता है, इस तरह से बहती या फिर भरी हुई नाक, फिर हमारे गले के पिछले हिस्से में तरल पदार्थ के बहने का आपको एहसास होता है कि जिसको नाक के बाद जो है वो टपकना, कि जो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ऐसे जो सिम्टम्स जो है वो यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं। फिर अगर ये लंबे समय तक रहता है तो गले में खराश आ जाती है, स्वर बैठना मतलब कि आपकी आवाज़ बैठ जाती है, गड़गड़ाहट जैसा फील होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, मुंह में जलन होता है और मुंह में खट्टा स्वाद जैसा पेशेंट जो है वो फील करता है। तब उसका निदान कैसे होगा कि किस तरह से ये प्रॉब्लम का डायग्नोसिस हो सकते हैं, तो गैस्ट्रोइसोफेगल अध्ययन किया जाता है, मतलब कि जो आपकी अन्न नली है या फिर जो पूरा जीआई ट्रैक है वहाँ पे प्रॉपर एक डायग्नोसिस किया जाता है। श्वास नली भी चेक की जा सकती है, फिजिकल एग्जामिनेशन होता है, स्पायरोमीटर से चेक किया जाता है और जो स्पुटम आ रहा है, जो बलगम आ रहा है, तो उसका भी एक प्रॉपर टेस्ट किया जाता है कि जिससे एग्जैक्ट रीज़न पता चलता है कि कौन से रीज़न से यह प्रॉब्लम हुआ है। फिर ब्लड टेस्ट किया जाता है, स्किन का टेस्ट किया जाता है, ब्रोंकोस्कोपी है, बायोप्सी, सीटी स्कैन, इकोकार्डियोग्राम, छाती का एक्सरे, तो ये सभी ऑप्शंस रहते हैं यहाँ पे डायग्नोसिस के। ट्रीटमेंट में हम देखें तो उपचार कैसे होता है बलगम का, तो वसा का करके हर बात है, एक जड़ी बूटी आती है उसको यूज़ किया जा सकता है, कि जिसको अलग अलग फॉर्मुलेशंस उसके अवेलेबल है जो हम आगे वीडियो में देखेंगे। पेशेंट जो है थोड़ा सा गर्म पानी, गुनगुना पानी ले सकता है। हिमालय के कॉफलेट सिरप आते हैं, एक्सपेक्टोरेंट दवाइयाँ रहती है, डिम्यूल्सेंट, म्यूकोलाइटिक्स, एंटीटसिव्स एंड ब्रोंकोडायलेटर्स, तो ये सभी एलोपैथिक मेडिसिन के कॉम्बिनेशन सिरप्स अवेलेबल है, टैबलेट्स अवेलेबल है कि जो बलगम की समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। तो यहाँ पे हम हर्बल में सबसे पहले देखेंगे तो जो वसाका की हमने बात की थी तो उसकी सिरप अवेलेबल है हिमालय की, तो उसका डोज खासकर रहता है पाँच एम एल जितना दिन में तीन बार जो है वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। सेकंड हम देखें तो हिमालय के कॉफलेट सिरप भी यहाँ पे यूज़ की जा सकती है। तीसरा हम देखें तो जो हमने एलोपैथिक मेडिसिन की बात की कि ब्रोंकोडायलेटर से, एक्सपेक्टोरेंट है, एंटीटसिव्स, म्यूकोलाइटिक्स, तो उनका कॉम्बिनेशन वाला ये सिरप देख सकते हैं कि जिसके अंदर एम्ब्रोक्सोल है, टर्ब्यूटालिन है, गुआफेंसिन है। तो इसको भी पाँच एम एल दिन में तीन बार जितने डोज में यूज़ किया जाता है। फिर गले में बार बार खराश जैसा फील होता है, आपका आवाज़ बैठ जाती है और काफ़ी ज़्यादा Coughing रिफ्लेक्सेस हो रहे हैं, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा खांसी आ रही है, तो उस वक्त ये स्ट्रेप्सिल जो है उसके जो लॉजेंसेस आती है वो आप यूज़ करते हैं, जिसको सिर्फ और सिर्फ आपके ओरल कैविटी में रखना होता है, माउथ में रखने, जैसे कोई चॉकलेट आप खाते हैं, जैसे कोई टॉफ़ी खाते हैं, च्युइंगम खाते हैं, उस तरह से जस्ट उसको धीरे धीरे चबाते रहना है और उसका जो एक रस जो तैयार होता है वो आपको जो है वो पी जाना है। पांचवा जो ऑप्शन यहाँ पे है पाँच एम एल दिन में तीन बार टोसेक्स न्यू करके एक फार्मूलेशन है और एक टोसेक्स भी है, दोनों में से कोई भी एक यूज़ की जा सकती है। तो क्लोरफेनिरामाइन और कोडिन फॉस्फेट का यहाँ पे सिरप है और दूसरा जो है वो कोडिन के साथ ट्राइप्रोलिडिन है कि जो काफ़ी अच्छा फॉर्मुलेशन है, एबॉट फार्मास्यूटिकल उसको बनाते हैं। तो ये पाँच एम एल दिन में तीन बार के डोज में यूज़ किया जाता है। उसी तरह से यहाँ पे एक और फॉर्मुलेशन है कि जिसके अंदर क्लोरफेनिरामाइन मेलेट है, कोडिन फॉस्फेट है। फिर डॉक्टर रेड्डी का यहाँ पे एक फॉर्मुलेशन है जिसके अंदर लीवोड्रो प्रोपिजिन एंड क्लोरफेनिरामाइन मेलेट की एक सिरप है। तो ये भी बलगम के अंदर काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है। तो यहाँ पे मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि जैसे हम यहाँ पे बलगम के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है। तो ये बुक आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। तो उसको ऑर्डर करने के लिए ये नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो सातवां ऑप्शन हम देखें तो कोडिन का यहाँ पे एक ऑप्शन है हमारे पास, कोडिन फॉस्फेट का है कि जो एक एंटी एलर्जिक फार्मूला बनाता है वो कॉम्बिनेशंस के अंदर। तो ये भी पाँच एम एल दिन में तीन बार के डोज में यूज़ की जा सकती है। फिर कफरिल डी करके यहाँ पे एक सिरप है जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है, क्लोरफेनिरामाइन मेलेट है, फिनाइलेफ्रिन है। तो ये भी जो बार बार खांसी आ रही है, फ्लैम आ रहा है, उसके अंदर mucus आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम्स को ठीक करेगी। फिर यहाँ पे नौवा एक ऑप्शन हम देखें सिरप का कि जिसके अंदर भी डाइफेनहाइड्रेमाइन है, टर्पिन हाइड्रेट है, एमोनियम क्लोराइड है, सोडियम साइट्रेट, मेंथॉल, तो ये भी काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है बलगम के अंदर। दसवां ऑप्शन है एक्सपेक्टोरेंट और सिरप का कि जो ब्रोंकोलाइटर डायलेटर भी काम करता है, म्यूकोलाइटिक्स भी काम करता है कि जो फेफड़ों में जमा जो बलगम है उसको शरीर में से बाहर निकालने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है वो मदद करती है और उसका भी डोज सिमिलर रहता है पाँच एम एल जितना दिन में तीन बार। फिर जो सिप्ला कंपनी की कॉफसिल भी आती है और लोजेंजिस की, जैसे आगे हमने स्ट्रेप्सिल्स का एक ऑप्शन देखा था, ऐसे ये भी एक ऑप्शन है कि जो एक या दो लोजेंजिस पर डे के हिसाब से ले सकते हैं। और, और सॉल्विन कफ करके जो टैबलेट्स आ रही है आईपीसी लेबोरेटरीज उसको बनाते हैं कि जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है और क्लोरफेनिरामाइन मैलेट है, तो ये भी आपको काफ़ी हेल्प करता है फेफड़ों में जो जमा हुआ कफ है, बलगम है, उसको बाहर निकालने के लिए। फिर जो एलर्जी के कारण ऐसा हो रहा है तो ये एंटी एलर्जिक एंटी हिस्टामाइंस का ऑप्शन बनता है। मॉन्टेलुकास्ट लिवोसेट्रिजिन के जो कॉम्बिनेशन टैबलेट है, मॉन्टेकैल्सी का कि जो सन फार्मा उसको मैन्युफैक्चर करती है, कि जिसका डोज रहता है वन टैबलेट पर डे। और इन सबसे भी ठीक नहीं हो रहा तो आगे जाके इटोफाइलिन एंड थियोफाइलिन का जो कॉम्बिनेशन है डेरीफाइलिन, तो वो भी पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जा सकती है कि जिसका डोज रहता है एक या दो टैबलेट पर डे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके ये वाली बीमारी और दवाई के बारे में भी आप सीख सकते हैं। तो ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेक्चर्स के लिए PHARMAROCKS के चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। Good luck and all the best.